Hi guys, welcome back to food way to heart. Guys, आज हमने आपके साथ शेयर करने के लिए एक स्पेशल Gujarati recipe सिलेक्ट की है। बनाने जा रहे हैं फाफड़ा, और जो कि एक टी टाइम snack है। इसे बनाने के लिए बेसन को यूज़ किया जाता है और ये सेम टाइम पर सॉफ्ट भी होगा और क्रिस्पी भी। आप देख सकते हैं ये कितना क्रिस्पी है और मैं आपको ये देखिए इसे क्रश करके दिखाती हूँ ये किस तरह से इजीली क्रश हो गया है। ये एक पाँच मिनट में बनने वाली रेसिपी है। ये बनाने में बहुत इजी है। अगर आप स्टार्टिंग से एंड तक इस वीडियो को देखेंगे तो आप बिल्कुल पाँच मिनट में एग्जैक्टली सेम बना पाएंगे। हम आपके साथ बिल्कुल एग्जैक्ट मेजरमेंट के साथ पूरे टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ इसे शेयर करेंगे। इसे वीडियो को देखने के बाद आपको इसे बनाने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। बिल्कुल आप एक प्रोफेशनल व्यक्ति की तरह इसे बना पाएंगे। अगर फाफड़े के ऊपर हींग इस तरह से स्प्रिंकल कर ली जाए तो इसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है। तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हम लेंगे एक कप बेसन और आप भी एक कटोरी से मेज़र कर लें इस तरह से। जो हम नॉर्मल कटोरी हमारे घर में यूज़ होती है उसी से ये देखिए मैंने ये लिया है। एक कटोरी हम लेंगे बेसन, जो कि बारीक वाला जो पैकेट में आता है वही यूज़ कीजिएगा। इसमें लेंगे वन टीस्पून अजवाइन और इसे हल्का हथेली में क्रश करते हुए हम इसमें मिलाएंगे। इससे इसमें बहुत अच्छी एक महक सी आएगी और खाने में इसका टेस्ट बहुत ही एनहांस हो जाएगा। और लीजिए अब देखिए ये वाटर जो है ये मैं आपको कटोरी से बता रही हूँ, ये वन फोर कटोरी है, लेकिन इसमें आप टू चम्मच यानी दो चम्मच बिल्कुल कम कर लें। जो खाने वाली चम्मच होती है वो दो चम्मच इसमें कम कर दें। वन फोर कटोरी से थोड़ा कम आपको वाटर लेना है। इसमें हम मिलाएंगे हाफ टी स्पून नमक लेंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं, लेकिन ज़्यादा ना लें। अब इसमें मिलाएंगे हींग वन फोर टीस्पून। इसे सॉफ्ट बनाने के लिए हम लेंगे बेकिंग सोडा, जो कि मैं वन फोर टीस्पून ही ले रही हूँ। वैसे जो ऑथेंटिक डिश होती है तो उसमें तो ये पापड़ खार डाला जाता है। ये सभी चीज़ें, और अभी हम इसमें मिलाएंगे ये ऑयल, जो कि हम टू टेबलस्पून लेंगे, और अगर आप टीस्पून लें तो फोर टीस्पून ले लें। ये क्योंकि टीस्पून है तो मैं इसमें ये फोर टीस्पून लूँगी, ये थ्री और ये फोर टीस्पून। अगर आप चम्मच से लें तो आप टू टेबलस्पून लें। इसके लिए आप रिफाइंड ऑयल को यूज़ करें। इसे अच्छे से शेक करेंगे। आप एक स्पून की हेल्प से भी इसे शेक कर सकते हैं। ये बिल्कुल वाइट कलर का मटेरियल हो जाएगा और इससे हम इसे गूंथ लेंगे। बिल्कुल धीरे धीरे करके आप डालेंगे, एक एक चम्मच करके, क्योंकि हमें इसकी जो थिकनेस है वो ना तो हमें हार्ड रखना है और ना ही सॉफ्ट।
हमें इसे रोटी के आटे से हार्ड रखना है और जो पूरी का आटा होता है, जो हार्ड होता है, उससे थोड़ा नरम रखना है। तो इसलिए आप थोड़ा थोड़ा करके डालें। एक साथ अगर आप डाल देंगे तो ये बिल्कुल चिपकने लगेगा। लेकिन don't worry, अगर आपको ऐसा लगता है, लेकिन वैसे मैंने जो आपको क्वांटिटी बताई है कि ये वन फोर्थ कटोरी से आपको दो चम्मच कम रखना है, तो आप आँख बंद करके इसे डाल सकते हैं। लेकिन फिर भी एक एक चम्मच करके इसे गूँथें। और अगर आपको लगता है कि नरम हो गया है तो थोड़ा सा आटा यानी कि बेसन, थोड़ा सा बेसन इसमें और मिला लें, एक चम्मच या दो चम्मच। और आप देख सकते हैं इस तरह से ये जब बिल्कुल चिपकना बंद कर दे, इसे हमारे हाथों में चिपकना नहीं चाहिए। हमें इसी तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए कि ना तो ये प्लेट में चिपके और नहीं
अपने हाथों पे ऑयल लगाएंगे।
और इसे अच्छे से मसल कर हम गूंथ लेंगे। डो को इतना ये देखिए, ये हमने इसे गूंथ लिया है।
सॉफ्ट या हार्ड रखना है कि वह हाथों पे चिपके नहीं।
हाथों को हम साफ कर लेंगे और फिर से देखिए अभी भी इसे हम गूंथ रहे हैं। इसे अच्छे से हमें तीन चार मिनट गूंथना है और उसके बाद हमें इसे रेस्ट पर छोड़ना है। हाथों में घी लगा लेंगे ताकि ये चिपके नहीं। घी यानी ऑयल, इसमें घी यूज़ नहीं करेंगे, इसमें हम ऑयल यूज़ करेंगे जो कि रिफाइंड ऑयल मैंने यूज़ किया है। रिफाइंड ऑयल लगाकर इसे इस तरह से इकट्ठा करेंगे और इसका इस तरह से डो लगा लेंगे। ये डो आप देख सकते हैं ना तो सॉफ्ट है और ना ही हार्ड। अभी हम आगे ही आपको बताएंगे कि आपके डो को किस तरह का होना चाहिए। इसे हम रेस्ट पर छोड़ेंगे। टेन मिनट्स के लिए हम इसे रेस्ट पर छोड़ रहे हैं। और अब देखिए आफ्टर टेन मिनट्स ये किस तरह का हो गया है। ये रोटी के डो से हार्ड है और जो पूरी का आटा हम लगाते हैं उससे ये सॉफ्ट है। और आप देख सकते हैं ये अच्छे से गुथ गया है और चिपक भी नहीं रहा। हमें इसी तरह का डो लगाना है। फाफड़ा के लिए जो डो हमें चाहिए होता है उसमें बहुत अच्छी स्ट्रेचनेस होनी चाहिए और आप देख सकते हैं कि इजीली टूट गया है। इसलिए अब देखिए हम इसे स्ट्रेचनेस इसकी करेंगे। इसे बार बार हम इस तरह से खींचेंगे और फिर से इसे मिलाएंगे। इस तरह करने से पाँच मिनट हम करेंगे और उसके बाद आप देखेंगे ये बहुत अच्छे से इसमें स्ट्रेचनेस आ जाएगी। इस लचीलापन इसमें जितना ज़्यादा होगा ये बहुत ही अच्छे फाफड़े बनेंगे। पाँच मिनट तक इस तरह से हम इसे हाथों से एक्सरसाइज करेंगे।
बार बार हम इस डो को खींचेंगे और फिर से इसे मिला लेंगे। फोल्ड करते हुए इस तरह से रोल करेंगे और फिर फोल्ड करेंगे। ये रोल फोल्ड में थोड़ी देर में ही आप देखेंगे ये आटा बहुत ही लचीला हो जाएगा। ये देखिए, इस तरह से इसमें बहुत अच्छी सी लचक बन जाएगी। अब ये खींचने पर बहुत आसानी से नहीं टूट रहा। पाँच मिनट तक हम इस तरह से करेंगे। अगर आप हमारी टिप्स एंड ट्रिक्स फॉलो करेंगे तो आप जितने भी लंबे फाफड़े चाहेंगे आप बना सकते हैं। आप बिल्कुल इसी मेज़रमेंट से सभी सामान लें और उसके बाद इस तरह से जैसे बताया है उसी तरह आप आटे को गूँथें। अभी आगे देखिए, हम आपको और भी टिप्स बताएंगे कि इसे किस तरह से आप बना सकते हैं। ये हमारा डो बिल्कुल रेडी हो गया है। अब हम इसे बनाएंगे। इसके लिए आप देख सकते हैं इस तरह से पहले हम रोल करके एक राउंड बॉल बनाएंगे छोटी सी और उसे बेलन के आकार में बना लेंगे और इस तरह से फाफड़ा बनाएंगे। इसके लिए अगर आप वुडन सरफेस लेंगे तो बहुत इजीली आप बना पाएंगे। ये देखिए हमने कितना बारीक बनाया है और इस तरह से हम इसे नाइफ की हेल्प से निकाल लें। अगर फैलाते समय ये किनारों से फट जाए तो इसका मतलब आपका डो हार्ड है। उसे हल्का सा पानी लगाकर उसे सॉफ्ट कर लें। कढ़ाई में ऑयल लेंगे और हमने ये रिफाइंड ऑयल यूज़ किया है। इसे मीडियम गरम करेंगे और इसमें एक फाफड़ा धीरे से डाल लेंगे। इस तरह से फैला लेंगे और जितना बड़ा आपको फाफड़ा बनाना है उतना ही आपको ऑयल भी लेना होगा। लेकिन हमने आप देख सकते हैं थोड़ा कम लिया है, लेकिन फाफड़ा थोड़ा उससे बड़ा है। लेकिन फाफड़े को ज़्यादा देर हम फ्राई नहीं करते, बस इसे इस तरह से उलट पलट के एक मिनट से भी कम समय लगता है। जैसे ही ये फूल जाएगा हम इसे निकाल लेंगे। ये बहुत ही सॉफ्ट होता है और ज़्यादा तेज़ी से करने से ये टूट सकता है, तो धीरे से इसे निकालेंगे और इसे बहुत ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करते हैं। ये आप देख सकते हैं ये येलो सा कलर ही हल्का इसका होता है। इस तरह से फिर से हम इसे फैलाएंगे सरफेस पर, या तो आप वुडन सरफेस ले लें, वैसे तो वुडन का ही सबसे बेस्ट होता है। इस तरह से नाइफ को नाइफ को बिल्कुल सीधा चलाएंगे और तेज़ी से निकाल लेंगे। अगर आपका नाइफ से ये निकले नहीं तो इसका मतलब है आपका जो डो है बहुत ही सॉफ्ट है। उसमें आप एक छोटी चम्मच और बेसन मिला लें। ये देखिए हल्का सा डालते ही ये फूल गया है और बस हम इसे चलाएंगे और हाफ मिनट में ही ये फ्राई हो जाता है। अब साइड चेंज कर देंगे और निकाल लेंगे।
ये खाने में खस्ता होता है ना, तो ये बहुत सॉफ्ट भी होता है और कुरकुरा भी। देखते डालते ही ये फूलने लगता है। इस तरह से हम निकाल लेंगे। ये देखिए, हमने ये फाफड़ा को फ्राई कर लिया है, लेकिन इसे बिल्कुल भी ब्राउन या गोल्डन नहीं करना। हमें यह बस हल्का येलो शेड में ही इसे निकालना है। हाफ मिनट फ्राई करके और इन फाफड़ों पर हल्की सी हींग इस तरह से स्प्रिंकल कर दें। इससे इनका टेस्ट बहुत ही अच्छा आने लगता है। आप भी इसे बनाएं और अपने एक्सपीरियंस एंड फीडबैक हमारे साथ शेयर ज़रूर से करें। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो हमें सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। आपसे फिर से मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye, take care, see you.